बिजली के लिए बहुत समयस्या बड़ी बड़ी है इसलिए कि बच्चे भी गर्मी से मरे जा रहे नमस्कार आप देख रहे हैं कभीर नीज में हूँ आपके साथ जितियन कमल कानेजी सरकार को मुँ की खानी पड़े इसलिए शायद नरेंद्र मोदी ने अपनी पिछली पारी में ही घोशित कर दिया था कि देश में कोई भी गाउं बिजली से अचूता नहीं है मतलब हर जगे बिजली पहुँच गई है लेकिन सिर्फ कागजों पर लेकिन वही अगर जमीनी फैक्ट चेक करें तो हकीकत शायद वैसी ही है जैसी जमीन पर आयुसमान योजना की है इस गाउं की इस हालात के जिम्मेदार सिर्फ भाजपा का एक जूट ही नहीं है बलकि कॉंग्रेस के सतर साल के छदम देश प्रेम और विकास की भी बोल खोल रही है आजानी से लेके अब तक कानपुर देहात का ये गाउं बिजली की रोशनी के लिए तरस रहा है काउं को कई बार मुक्यतरा से जोड़ने के लिए कई योजनाओं से जोड़ा गया लेकिन हाला जसकितस है इसको लेकर जब हमारे प्रत्निधी राउल राजपूत ने ग्रामीरों से पूछा तो ग्रामीरों ने इस बात पर खासा आक्रोश देखनों को मिला कानपुर देहत मुक्याले माती से 40 किलोमीटर दूर रसुलाबाद छेतर के भन्थावरी गाउं में अभी तक विद्युतिकरण नहीं हुआ है इस गाउं को राजिव गांधी विद्युतिकरण योजना में सामिल किया गया तो कभी जनिस्वर मिस्र योजना से जोड़ा गया इसके बावजूद इस गाउं में बिजली की रोशनी नहीं पहुंच सकी है ग्रामीर आजादी की बाद अभी तक एक बल्म की रोशनी को तरस रहा है बिजली ना होने से गाउं के बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहा है अगर पढ़ाई कर भी रहा है तो बच्चे दीपक के अलाल्टेन का सहारा ले रहा है दीपक से निकलने वाला धुआ भी बच्चों की आँखों के लिए घातक सावित होता है आँके फोड़ने का काम कर रहा है गाउं में खाना पूर्ती के लिए दो साल पहले से ही खंभे गाड़ दिये गए थे मलब आप समझ सकते हैं कि खंभे गाड़े कहते हैं कि बिजली पहुँच गई है जब नरेंदर मोदी जी ने सभी गाउं को कहा था कि बिजली पहुँच गई है लेकिन वो भी आज सोपीस बने हुए है जबकि इस गाउं के पडोस के गाउं में बिजली बराबर दोड़ रही है सायद उसी को काउंट कर लिया क्या होगा ग्रामीडों को माना जाए तो इस गाउं की बिजली कागजों में तो चल रही है लेकिन हकीकत कुछ और है गाउं में हाई टेंसन के तारों को निकाला गया लेकिन घरों तक बिजली पहुचाने में अभी समय लगना तया है यहने कहा था ना यह कागच पे चल लई है गाउं के खड़े बिजली के पोल ग्रामीनों को मुझ उड़ा रहे हैं और शायद यह पोल नरेंद मोदी की भी याद दिला रहा है चुनाओ नजदीक आते ही बड़े बड़े नेता गाउं आकर क्या क्या वादे नहीं करते हैं उचले जाते हैं जीतने के बाद वो वादे शायद उन्हें याद नहीं रहते हैं ग्रामीरों से कई बार वादा किया गया लेकिन अभी तक इसे हकीकत में नहीं बदला गया है विधाल सभा हो या लोक सभा हो चुनाओ आते हैं वोट मांगने आते हैं वोट मांग के चले जाते हैं मतदान हो जाता है जीत जाते हैं लेकिन ये गाउं अभी तक ना कॉंगरेस के सरकार को समझ में आए ना भाजपार के सरकार को समझ में आए ना यह दिखता है ना यहां कि उनको परहसानी समझ में आते है इतने लोगों से जब प्रतनिती ने बात करी तो उन्होंने इस समस्या को बेखोफ होके बताया और अफसरों के खिलाब सिकायद दर्ज करवाने के लिए प्रतनिदी से कहा और कहा की सुनवाई करवाई जाए तो यह है हकीकत हम फैक्ट चेक लेके आए हैं कि कहां कहां गाहों बिजली पहुच रही है कहां कहां प्याव इसमान योजना चल रही है जिसको लेकर मोदी जी ने 2019 में सवाव करोन जनता से वोट मागे हैं यह हकीकत अब तर लाट का पता नहीं है पंच बरसी अभी अब भाजपा को वोट दी यह सब लोगों जीताया ने ने मोदी के सरकार बने योगी भी आए उसमें यहां के बहुतरी में सुब्दा नहीं तो यह बाजपा सरकार बनने के बाद आप लोगों को उम्मीद जगी थी हैंतो यह सोच रहे कि कहां से बीका भी र innovator हम लोगों हम लोगों पर्यशन एक इतना पर इसानल इती जो रहें हैं इस पर विसकREE पर सब्दरवरिश्ण से पर पर एसान जफें ब hall दीपक जलाना पड़ता तरudअब किस गौव में रहती है क्या समस्या है आपके गौव में तो बिजली नहीं है तो क्या क्या दिक्कते आते हैं आपके बच्चे कैसे पढ़ाई करते हैं ऐसे पढ़ते हैं आप सरकार से क्या कहना चाहेंगे कि सब्सक्राइब विवास्ता हो जी आपके गौव में बिजली नहीं है तो कैसे आप पढ़ाई करते हैं तो बिजली गाव में है या नहीं है किस गौमें में रहती हैं विजली को लेकर कैसला नहीं गौट वाड़ी गाहिए इसलिए की बच्चे भी-गर्मी से मरे जा रहे हैं उर हम लोग को यह सब्सक्राइब कोई लाइट के लिए कोई विवश्ता नहीं है ना कोई वो सुनता था झाथा ऐग और कि यहां है कोई लटकों साधी आदि आती हैं कि गाउं में साधी आती हैं वापस हो जाती है को बत्ती नहीं यहां पर बीवास्ताइन पानी नाली पानी कुछ नहीं है इसलिए वह उम्मीद है आपको सरकार से हमसे संद्धकार से यह उम्मीद है कि गाह में लाइट होना चाहिए रोड होना चाहिए और कानम की तो नहीं यह सब बच्चे आपस में पढ़ें लिखें अच्छी कार करें कोई विवस्ताय नहीं है तो बच्चे भी सब पागल है इसलिए कि कुछ काम भी नहीं कर पाते हैं । इसे और लोग खुद भी कुछ काम नहीं कर जाओ ना पांखे की वह को कुण ना कुछ दुल आते फिर ते दरुदर दर गर्मे बैटना ही पाते है कि की